नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल ABS Classes पे। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको अलंकार का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेके आ गया हूँ। अतिशयोक्ति अलंकार किसे कहते हैं और इसकी जो उदाहरण है क्या है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, तीन से चार नंबर क्वेश्चन आ जाता है कभी कभी, और कभी कभी नहीं अक्सर आता है, नौवीं दसवीं में सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। तो देख लीजिएगा अतिशयोक्ति अलंकार किसे कहते हैं और इसका उदाहरण क्या है। तो अतिशयोक्ति अलंकार की परिभाषा यहाँ पे है, तो यहाँ पे ये टॉपिक है, चलिए देखता हूँ। ठीक है, अतिशयोक्ति अलंकार। चैनल में नया है तो प्लीज़ चैनल को एक, एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे वीडियो पाने के लिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। देखिए, जहाँ कोई बात आवश्यकता से अधिक बढ़ा चढ़ा कर की जाए वहाँ अतिशयोक्ति अलंकार होता है। सीधा सा सिंपल है, मैंने लिख दिया है, ज़्यादा कोई घुमाने फिराने वाली बात परिभाषा नहीं है कि कोई भी बात को यदि आपको बढ़ा चढ़ा के बताना है, जितना तो है ही उससे भी कई गुना आपको बढ़ा देना है, मतलब कि उसमें घी में और भी मक्खन डाल देना, मतलब कि बढ़ा चढ़ा देना अतिशयोक्ति अलंकार कहलाता है। जैसे यहाँ पे एक आप उदाहरण देखेंगे, उदाहरण दो उदाहरण दिए हुए हैं और दोनों उदाहरण से आप समझ जाएंगे। तो देखिए, हनुमान की पूंछ में लगन न पाई आग, लंका सारी जर गई, गए निशाचर भाग। मतलब कह क्या रहा है यहाँ पे आपको समझ आ जाएगा। देखिए, हनुमान की पूंछ में लगन न पाई आग, मतलब अभी हनुमान जी के हनुमान जी के पूंछ में अभी आग नहीं लगी है, हनुमान जी के पूंछ में अभी आग नहीं लगी है और लंका जर गई, पूरी पूरी लंका जर गई और गए निशाचर भाग, और पूरे राक्षस वहाँ से भाग गए और हनुमान की पूंछ में भी आग नहीं लग पाई है। फिर कैसे लंका जर गई और कैसे सभी निशाचर भाग गए, मतलब कि क्षमता से भी अधिक बढ़ा चढ़ा देना अतिशयोक्ति अलंकार कहलाता है। <clears throat> चलिए दूसरा देखते हैं इसी का उदाहरण। पड़ी अचानक नदी अपार, घोड़ा कैसे उतरे पार, राणा ने सोचा इस पार, तब तक चेतक था उस पार। इसका मतलब ये है कि हमारा एक घोड़ा है, जैसे महाराणा प्रताप जी का यहाँ पे बात किया जा रहा है। महाराणा प्रताप जी जब एक बार अचानक वे नदी के पार, मतलब कि अंग्रेज़ों से लड़ते लड़ते अकबर से, और एक ऐसी स्थिति पर पहुंच जाते हैं जब उनको एक बहुत बड़ी विशाल नदी मिल जाती है और पीछे से सैनिक, मतलब कहें तो उनके दुश्मन लगे होते हैं। ठीक है, तब वे सोचते हैं कि पड़ी अचानक नदी अपार, मतलब अचानक बहुत बड़ी नदी पड़ गई है, और घोड़ा कैसे उतरे पार, और घोड़ा उसके उस पार कैसे जाएगा, ठीक है। तब फिर देखो दूसरे लाइन में क्या कहता है, राणा ने सोचा इस पार, तब तक चेतक था उस पार। मतलब महाराणा प्रताप इस पार सोचते ही रह गए और उनके घोड़े का नाम चेतक था, तो चेतक उस पार पहुंच जाता है। ये कैसे संभव है कि राणा इस पार सोचते रह गए तब तक चेतक उस पार पहुंच जाता है। तो इसी को कहते हैं अतिशयोक्ति अलंकार, जिसमें बढ़ा चढ़ाकर। अच्छा, एक क्वेश्चन कभी-कभी पूछ लेता है, महाराणा प्रताप के घोड़े का क्या नाम था? तो ध्यान रहे चेतक नाम था, ठीक है। तो इस प्रकार से हो जाता है आपका अतिशयोक्ति अलंकार। अतिशयोक्ति अलंकार थोड़ा सा इम्पोर्टेंट था, इसलिए इसको मैंने बता दिया। बाकी के जो भी सभी अलंकार हैं सबको बता दूंगा। देखिए यहाँ पे छोटा सा टॉपिक में लिखा होगा अतिशयोक्ति मतलब अतिशय धन उक्ति गुण स्वर संधि, ऐसे अन्योक्ति का लिखा है, वक्रोक्ति का, तीन सबको मैं बताऊंगा अलग दूसरे वीडियो में। अभी यहाँ पे बता रहा हूँ अतिशयोक्ति अलंकार कैसे इनको पढ़ना है और कैसे याद करना है। याद करने का बिल्कुल ही कोई ज़्यादा दिक्कत ही नहीं है आपको। परिभाषा एकदम से है कि जिस चीज़ में बढ़ा चढ़ाकर, जहाँ पे बढ़ा चढ़ाकर वर्णन किया जाए उसको कहते हैं अतिशयोक्ति अलंकार। और उसकी उदाहरण भी बहुत सरल है, ज़्यादा कुछ कठिन है नहीं, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका अतिशयोक्ति अलंकार हो जाएगा और एक आपका चार नंबर का क्वेश्चन यहाँ पे बेहतरीन रूप से कंप्लीट हो जाएगा। यह कक्षा दस के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, नौवीं के लिए भी आता है, कभी-कभी ग्यारहवीं बारहवीं में भी आता है। तो ये छोटा सा वीडियो आशा करता हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा। यदि चैनल में नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसे वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।